हेलो फूडीज़ तो आज मैं लेके आई हूँ mango स्पेशल धमाकेदार रेसिपीज़। जी हाँ मैं लेके आई हूँ फाइव बहुत ही क्विक, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्पेशल mango की रेसिपी। रुकिए रुकिए, यहीं पे नहीं, आगे भी बहुत ही अमेजिंग सी चीज़ है। जी हाँ, आज मैं सिखाने वाली हूँ आपको mango को आप साल भर कैसे स्टोर कर सकते हो, जिससे कि बिना सीजन के भी आप ये मज़ेदार सी recipe mango की कभी भी क्विक बना सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो बड़े आम। मैंने यहाँ पे लिया है सफ़ेदा आम। आप अपनी पसंद का कोई भी आम ले सकते हैं, बस आपको ध्यान ये रखना है आम में ज़्यादा रेसे ना हो, टेस्ट बहुत अच्छे वाला हो, फ्रेश आम हो और सड़ा गला आम ना हो। इन चीज़ों का अच्छे से ध्यान रखना है। तो बस मैंने अब क्या किया, आम को अच्छे से धो के सुखा के पील करने के बाद में पहले तो मैं छोटे छोटे चंक्स कट करूँगी और बाकी मैं सारा गुदा निकाल के एक साइड में रखने वाली हूँ। गाइस, आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। आप समर्स को बहुत ज़्यादा इंजॉय कर सकते हैं। आम के सीज़न में हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि आम का सीज़न चला गया तो हम क्या करेंगे। तो आज की अगर रेसिपी आप सीज़न में जब आम कम प्राइस में मिलता है तो आप इसे स्टोर कर सकते हैं साल भर के लिए। कैसे करेंगे वो मैं अपने वीडियो में पूरा बता रही हूँ। साथ ही साथ फाइव अमेजिंग रेसिपीज़ भी आपको मिलने वाली हैं, तो पूरा वीडियो को आराम से देखें और बहुत अच्छे अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको शेयर करने वाली हूँ आज मैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे 400 ग्राम तक मेरा जो है आम निकला है यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने mango के चंक्स कर लिए हैं। अब मुझे क्या करना है, सबसे पहले mango के सारे जो गूदा है उसको मैंने यहाँ पे डाला। चार बड़े चम्मच, मतलब 400 ग्राम के अंदर अगर मैं डाल रही हूँ तो मुझे 70 से 80 ग्राम sugar डालनी चाहिए। मैंने डाली है और डालने के बाद इसको ब्लेंड कर लिया। एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बन चुका है और आप देख सकते हैं कितना सिल्की स्मूथ पेस्ट बन गया है। अब मुझे क्या करना है, कढ़ाई में इसको कुक करना है पाँच से सात मिनट। अगर आपका आम ज़्यादा रसीला है तो दस मिनट भी आप इसे कुक कर सकते हैं। और क्योंकि मैं चीनी पहले ही डाल रखी है मैंने, तो बस इसको पहले मुझे करना है कुक, उसके बाद कुछ और भी मैं डालूँगी। और इसके साथ ही इस mango pulp को बनाने के बाद मैं सारी रेसिपी इसी से बनाने वाली हूँ, तो पूरा ध्यान से देखना। और इस mango pulp से आप बहुत सारी और भी ज़्यादा रेसिपीज़ को क्रिएट कर सकते हैं। सबसे बड़ी अब टेंशन ख़त्म कि mango नहीं है तो हम क्या करेंगे। लास्ट में डाल रही हूँ one fourth teaspoon citric acid. Citric acid 400 gram में 70 से 80 ग्राम चीनी, ज़्यादा मीठा खाते हैं तो 100 ग्राम भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा कम डाली है। ये देखिए mango pulp कुक हो चुका है सात से आठ मिनट के अंदर, बहुत ही सिल्की और बहुत ही स्मूथ हो गया है ये।
काफ़ी थिक है, ठंडा होने के बाद इस तरह से आप एयर टाइट डिब्बे में डाल के फ्रीजर में से स्टोर करेंगे और आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है। चलिए mango pulp की रेसिपी तो मैंने दे दी, अब हम करते हैं रेसिपीज़ की बात। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगी Mango Rabdi. Mango Rabdi बहुत ही स्पेशल है। एक तो रबड़ी की रेसिपी हमारी बहुत ही क्विक है, बहुत ही मज़ेदार है। मतलब एक किलो में आप 500 ग्राम रबड़ी बना लोगे एक किलो दूध के अंदर, तो ये है ना मज़ेदार बात। जनरली क्या है 300 ग्राम ही बनती है, तो 500 से 600 ग्राम आप हमारी इस रेसिपी से दानेदार लच्छेदार रबड़ी और वो भी mango वाली बना सकते हो। तो दूध मैंने full cream लिया है, आप देख ही रहे हैं, और उसमें मैंने चार बड़े चम्मच डाल दिया है मिल्क पाउडर। अगर आप मिल्क पाउडर नहीं डालें तो भी चलेगा, बस थोड़ा सा दूध ज़्यादा रिड्यूस करना पड़ेगा, तो उसके लिए आप तैयार रहिएगा। तो यहाँ पे देखिए अब जैसे दूध बॉयल होना शुरू हो गया है, दो से तीन मिनट बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाला है दही। जी हाँ, दही इस जो रबड़ी के अंदर मैजिक का काम करने वाला है, ये बहुत ही मज़ेदार सी ट्रिक है। लेकिन दही मेरा थोड़ा सा मीठा था तो जल्दी रिएक्ट नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं है, थोड़ा सा और डाल दिया मैंने। कुक करते जा रही हूँ, बीच बीच में आधा चम्मच एक चम्मच मैंने तीन बार दही डाला है। एंड अब देखिए आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा दाना दिख रहा है, लेकिन अभी पाँच ही मिनट हुए हैं हमारे दूध को बॉईल होते होते। साइड से स्क्रैप कर रही हूँ क्योंकि साइड में जब गाढ़ा दूध होता है तो जमना शुरू कर देता है। तो हमें जो रबड़ी बनाने के लिए बीस मिनट से ज़्यादा नहीं लगेंगे। जनरली क्या होता है ना, हम दो दो घंटे रबड़ी बनाने में लगते हैं, हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत जल्दी बनेगी आज की रबड़ी हमारी। तो आप देखिए हमारा बीस मिनट के अंदर पैंतीस से चालीस मिनट दूध जो है रिड्यूस हो चुका है। इससे ज़्यादा दूध हमें रिड्यूस नहीं करना है। लच्छे जो मलाई निकल रही है उसको मैं कढ़ाई में साइड में रख रही हूँ। साइड में रखने से क्या होगा, इसके लच्छे बाद में बहुत अच्छे निकल के आएंगे। तो गाइज़ ये देखिए दूध में जो है थोड़ा दाना निकल दिखना शुरू हो गया है और जैसे जैसे गर्म हो रहा है दूध वैसे वैसे दाना जो है दिखाई देना शुरू होगा। ये दाना दही की वजह से होगा, दही से दूध बिल्कुल नहीं फटेगा, बस इस तरह से देखिए लच्छे बन के तैयार हो जाएंगे, है ना मज़ेदार से। और देखिए आधा भी मैंने दूध रिड्यूस नहीं किया है, तो ये आपको लग रहा होगा पतली, चिंता मत कीजिएगा, ठंडी होते ही बहुत गाढ़ी हो जाएगी। तो इससे ज़्यादा कुक नहीं करना है। तीन से चार बड़े चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ चीनी, table spoon. मैं बड़े चम्मच जब बोलती हूँ तो table spoon का नाम लेती हूँ, ठीक है। तो यहाँ देखिए हमारा जो रबड़ी है बनके तैयार हो गई है। इसमें थोड़े से मैं नट्स डाल दूँगी, पिस्ता, बादाम, जो भी आप डालना चाहें इसमें शौक से डालिए। एंड साइड से मैंने पूरे जो लच्छे थे स्क्रैप कर दिए हैं। ये जब पड़ेंगे तो और रबड़ी गाढ़ी दिखने लगेगी।
तो ये देखिए, पास से मैं दिखा रही हूँ रबड़ी कितनी मज़ेदार लच्छे वाली। अब आती है mango rabdi की बात। तो mango rabdi के लिए तो हमें mango pulp डालना है हमें, तो वही पल्प हमारा बना हुआ था, तो हमारा काम तो बहुत ही आसान होने वाला है इस mango pulp के साथ। गाइस, अगर आज की सारे टिप्स एंड रेसिपीज़ आपको पसंद आ रही हैं तो इसे भर भर के शेयर कीजिए लोगों के साथ, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस आइडिया को यूज़ कर सकें और इंजॉय कर सकें। और बाकी आप किस सिटी से देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। तो मेरी mango rabdi तैयार हो गई। अब हम आ जाते हैं दूसरी रेसिपी के ऊपर। दूसरी रेसिपी में मैंने mango rabdi डाली है और mango का एक बड़ा चम्मच mango pulp और तीन बड़े चम्मच आप रबड़ी इस तरह से पोर्शन में लोगे, अच्छे से करना है मिक्स मिक्स। थोड़ा सा yellow कलर डाल दो, थोड़ा और टेम्पटिंग बनाना है तो। और अगर आपको लगता है बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो प्लीज़ थोड़ा सा दूध डाल लेना। और हम यहाँ बना रहे हैं mango kulfi. इसके लिए हमें कुछ नहीं करना है क्योंकि ऑलरेडी हमारी mango rabdi बन चुकी थी। बस उसमें थोड़ा mango स्ट्रॉन्ग फ्लेवर के लिए हमने mango pulp डाला है क्योंकि उसमें और स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आएगा। और दूध डाल सकते हो, मैंने थोड़ा सा दूध एक दो चम्मच डाला था क्योंकि बहुत गाढ़ी हमें नहीं चाहिए, इससे ज़्यादा गाढ़ी होगी तो हमारी कुल्फ़ी का मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। थोड़े से नीचे नट्स डालिए, फिर से हमने mango का ये बैटर डाल दिया। mango के सीज़न में mango की रेसिपी नहीं बनाई तो क्या ही बनाया। बस इसको हमने स्टिक्स लगा के फॉइल पेपर से अच्छे से कवर करके और कर देंगे ओवरनाइट सेट और हमारी mango kulfi बन के रेडी हो जाएंगे। तो ये देखिए, इस तरह से फॉइल पेपर को ऐसे लगाना है और इससे जो है हमारी जो कुल्फ़ी में जो है आइस क्रिस्टल्स नहीं आएंगे, तो इसलिए फॉइल पेपर को लगाना ना भूलें। ये तो हो गई जमने के लिए तैयार, तो ये जाएंगी फ्रीजर में। अब हम आ जाते हैं थर्ड रेसिपी पे। जी हाँ, इंस्टेंट mango rasmalai. देखिए मैं सब में इनमें रबड़ी यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास रबड़ी ना हो फिर भी ये बना सकते हो। कैसे वो मैं बताने वाली हूँ। यहाँ मैंने फिर से वही किया, तीन हिस्से रबड़ी, एक हिस्सा mango का pulp. आपके पास अगर ये ना हो तो आप एक काम करिएगा, mango कस्टर्ड बना लेना। mango कस्टर्ड बनाने के लिए क्या करना है, एक कप दूध में दो चम्मच कस्टर्ड डालना है और sugar डाल के उसको चलाते रहना, थिक करना। जब थिक हो जाए तो यही वाला mango pulp डाल के ब्लेंड कर लेना और आपका जो रसमलाई का क्रीमी सा जो है दूध, रबड़ी वाला दूध बन के रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा दूध डाल रही हूँ क्योंकि mango pulp काफ़ी गाढ़ा है और रबड़ी भी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है, तो मतलब अब हमें तो एक दूध चाहिए, तो मुझे लगा मैं क्यों अलग से दूध बनाऊँ जब मेरे पास रखा है। और इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच चीनी भी डाल दी है, जो कि दूध डाला है तो उसकी जो मीठेपन को बैलेंस करेगी।
तो ये देखिए इस तरह से मैंने एक दूध बना लिया है। दूध को थोड़ा सा और भी पतला कर सकते हो आप। और बस जी, अब रसमलाई बनाने के लिए हम ले रहे हैं यहाँ पे ब्रेड। तो सारी रेसिपीज़ बहुत ही सरप्राइजिंग है और एक ही वीडियो में आपको मैं सारी देने वाली हूँ। तो ये बहुत अच्छी बात है कि आप एक जगह बहुत सारी चीज़ें आज सीखने वाले हैं। तो इस तरह से मैंने फ्रेश ब्रेड को लिया है, रोल किया है, जिससे रोल करने से ये थोड़ा सा फ्लैट हो जाएगा। और एक रसमलाई बनाने के लिए दो ब्रेड की ज़रूरत पड़ने वाली है। यहाँ पे बीच में मैंने थोड़े नट्स डाल दिए हैं, साइड में मिल्क लगा दो अगर लगाना चाहते हो। दो, दो स्लाइसेस को रख के इस तरह से ग्लास से हम रसमलाई की शेप में करने वाले हैं कट। गाइज़ आपको मुझे बताना है कि आप हमारा ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, अपने शहर का नाम बताएँ, जिससे कि मैं आपको thanks बोल सकूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाकी ये रेसिपी बहुत अमेजिंग है, आपको कहीं नहीं मिलने वाली हैं, तो इनको भर भर के शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। आप अपनी स्टोरी पे भी शेयर कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी शेयर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा plating करने के लिए रबड़ी ली है, आपको ज़रूरत नहीं है, हमारी रबड़ी Mango rasmalai बन रही है, आप नॉर्मल रसमलाई बनाइए। तो ज़रूरी नहीं है कि हर रेसिपी में आपको रबड़ी बनाना ही है। ये देखिए दूध काफ़ी पतला कर रखा है ना मैंने, इतना ही पतला करके डाल के दूध को इस तरह से हमने जो ब्रेड की रसमलाई है उसके ऊपर डाल देंगे और पूरा दूध जो है रसमलाई सोख कर लेंगे। ऊपर से मैंने थोड़ा सा रबड़ी से इसको डेकोरेट कर दिया है। जी हाँ, फिर क्या करना है, नट्स डालने हैं और नट्स डालने के बाद थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए कुछ और भी डालने वाली हूँ। क्या डालने वाली हूँ याद आया? जी हाँ, mango chunks जो मैंने कट करके रखे थे उनसे मैं इसे डेकोरेट करने वाली हूँ। तो आप देख रहे होंगे रेसिपीज़ कितनी झटपट बन रही हैं और ऐसी रेसिपीज़ आपने अभी तक ट्राई भी नहीं की होंगी, तो ज़रूर बनाइएगा और इस बार की समर्स को थोड़ा सा मेमोरेबल बनाइएगा हमारी रेसिपीज़ के साथ। रबड़ी बिल्कुल ठंडी हो गई है, काफ़ी गाढ़ी हो गई है, तो इसलिए ज़्यादा कुक नहीं करना गाइस, आधा ही दूध को कुक करना। और इसको भी हम डेकोरेट करने के लिए बादाम, पिस्ता और थोड़ा सा रोज़ पेटल के साथ इसको सर्व करेंगे। तो अब देखिए हमारी तीन रेसिपीज़ तैयार हो चुकी हैं, हमारी लच्छा Mango Rabdi, हमारी Mango Rabdi kulfi और हमारी रसमलाई भी। अब हम बना रहे हैं, जी हाँ, हम बना रहे हैं Mango lassi. Mango lassi में मैंने एक कप दही लिया है और एक बड़ा चम्मच यहाँ पे mango pulp डाला है, तीन बड़े चम्मच मैंने चीनी डाली है, खूब सारा मैं आइस डालने वाली हूँ, मतलब बर्फ़ के टुकड़े डालने वाली हूँ। और बस इसको ब्लेंड कर देना है। तो लस्सी बनाना तो बहुत ही ईजी है, mango का अगर पल्प नहीं होता तो आपको कट करने में टाइम लगता है, बट यहाँ तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लग रहा है। और ये देखिए ठंडी ठंडी कूल कूल बहुत ही गाढ़ी सी लस्सी बनके तैयार है गाइस। और इसको मैं मिट्टी के गिलास में सर्व करने वाली हूँ।
तो मेरी Mango lassi भी बनके तैयार है, इसको भी थोड़ा डेकोरेट कर देती हूँ। ऊपर से मेरे पास रबड़ी रखी हुई है, रबड़ी के साथ, नट्स के साथ, टूटी फ्रूटी के साथ आप इसे टूटी फ्रूटी और काजू के साथ भी कर सकते हो। Mango chunks आए हैं तो mango chunks के साथ कर सकते हैं आप बिल्कुल। तो देखिए ये कितनी क्रीमी, कितनी गाढ़ी, एकदम मार्केट स्टाइल की हमारी Mango lassi बनके तैयार है। गाइस, मैं जो रेसिपी बताने वाली हूँ उनमें मेरी एक सबसे ज़्यादा फेवरेट रेसिपी है। मैं आपसे पूछना चाहूँगी जो मैं रेसिपी बता रही हूँ उनमें सबसे ज़्यादा फेवरेट आपकी रेसिपी कौन सी है? अपनी फेवरेट रेसिपी को कमेंट में ज़रूर छोड़ें। और अब हम बना रहे हैं mango shake, जो कि घर घर बनता है, बट आज हमारी रेसिपी से बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा। एक कप चिल्ड मिल्क, खूब सारा बर्फ़ और हमने उसमें डाला mango का pulp और ब्लेंड कर दिया। अब मैं ग्लास को सेट कर रही हूँ जिसमें मैंने वनीला आइसक्रीम, थोड़े से mango chunks, tutti frutti, mango pulp और यहाँ पे mango shake डाल दिया। ऊपर से भी मैं इस तरह से इसको करूँगी डेकोरेट। तो ये मार्केट स्टाइल की प्रेजेंटेशन के साथ आपका तैयार हो जाएगा। तो देखिए मेरा mango shake भी बन के रेडी हो गया झटपट से, है ना। एंड अब हमारी बात आती है कि मैंने जो बनाई थी ना Mango kulfi, वो कैसी है वो भी तो दिखाना है ना हमें, तो वो मैं दिखा रही हूँ। और ये देखिए मज़ेदार सी चार रेसिपीज़ बन के रेडी हैं, mango lassi, mango shake, mango rabri, mango rasmalai. तो आज की वीडियो में आपने फाइव रेसिपीज़ के साथ mango को प्रिजर्व करने का तरीका भी सीखा है। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपने सिटी का नाम और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन जाती रहे। तो ये देखिए अब आते हैं Mango kulfi के साथ। तो Mango kulfi हमारी ओवरनाइट में सेट हो गई हैं। ये भी बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल थी, फुल ऑफ mango, क्योंकि mango pulp हमने हर चीज़ में डाला है जिससे कि mango का फ्लेवर बहुत निकल निकल के अच्छे से आए। तो ये हमारी Mango kulfi भी रेडी है। और मेरी जो फेवरेट रेसिपी इनमें है वो है Mango lassi. आप अपनी फेवरेट रेसिपी को ज़रूर बताएं and thank you for watching. फिर मिलते हैं, बाय बाय।